हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं gajar ka halva, क्योंकि सर्दियों के मौसम आ गए हैं और गाजर के हलवा तो आम बात है। चलिए हम दिखाते हैं कि gajar ka halva कैसे बनाते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो गाजर के हलवा बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, चलिए हम आपको दिखाते हैं, बताते हैं कि कैसे बनते हैं। तो सबसे पहले हम ले लिए हैं गाजर, और गाजर को लेकर अच्छे से धोकर छील लिए और उसे कद्दूकस कर लिए। देखिए मोटा मोटा किए हैं, ज़्यादा बारीक नहीं किए हैं। कद्दूकस करके एक थाली में रख लिए। अब हम गैस जला दिए और कढ़ाई चढ़ा दिए। 2 चम्मच के करीब हम घी डाल देते हैं। ये होममेड घी है, आप चाहें तो मार्केट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब घी पिघल जाए तब हम इसमें डाल देते हैं वो जो कद्दूकस करके रखे थे ना गाजर, वो हम इसमें सारे के सारे डाल देते हैं। और गैस का आँच हम मीडियम रखते हैं और सारे गाजर डालकर हम इसे चला लेते हैं, भूंज लेते हैं। इसे हम 3 से 4 मिनट तक मध्यम आंच पर हम इसे भूंजते रहेंगे ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। जब ये कलर चेंज हो जाए तब पता चलता है कि ये गाजर भून चुके हैं। देखिए ये कलर चेंज हो चुके हैं, तो इसका मतलब है कि ये गाजर भून चुके हैं। देखिए हम पास से दिखा रहे हैं। तो हम इसमें अब डाल देते हैं दूध। 1 केजी गाजर लिए थे तो 1 केजी दूध भी है। हम दूध 2-3 बार में डालेंगे। तो पहले हम थोड़ा सा दूध डाल दिए हैं और मलाई भी डाल दिए हैं और डालकर इसे चला लेते हैं, मिला लेते हैं। दूध देखने में हमें कम लग रहा है तो हम ऊपर से और दूध डालेंगे, दूध और डाल देते हैं। इसी तरह से हम बारी बारी से 2-3 बार में दूध डाल देते हैं और डालकर इसे चला लेते हैं, मिला लेते हैं। गैस का आंच थोड़ा सा तेज़ कर देते हैं क्योंकि दूध डाल दिए हैं। ये सारे दूध डाल दिए थे। अब हम इसमें चीनी डाल देते हैं। आप चाहें तो चीनी को पीस कर भी डाल सकते हैं, हम तो ऐसे ही डाल दिए हैं। और चीनी डालकर इसे अच्छे से मिला लेते हैं, चला लेते हैं 2 से 3 बार। इसे लगभग 3 से 4 मिनट तक हम इसे ऐसे ही पका लेते हैं गैस का आंच तेज करके, और किनारे किनारे से इस तरह से इसे चलाते रहेंगे और इसे पकाते रहेंगे। इसे गाजर के हलवे को बनाने में हमें करीब आधे घंटे लगेंगे। तो हम इसे बीच बीच में आपको दिखा रहे हैं और बीच बीच में इस तरह से ऐसे किनारे से इस तरह से ऐसे ऐसे चलाते रहेंगे, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि चीनी डालने के बाद, दूध डालने के बाद इसमें पानी छूटेंगे। तो दूध को भी सुखाना है और पानी को भी सुखाना है। तो इस तरह से हम इसे चला चला लेते हैं तेज़ आंच करके। देखिए दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम गई है, इसका मतलब है कि दूध थोड़े से सूख चुके हैं। तो इसी तरह से हम मिला मिला कर चलाते रहेंगे और पकाते रहेंगे। gajar ka halva बनाना बहुत ही आसान है, बस छोटी छोटी बातों का ख्याल रखें तो आपके गाजर के हलवे बहुत अच्छे टेस्टी बनेंगे। देखिए दूध की क्वांटिटी कम गई है, दूध सूख चुके हैं। तो हमें इसे इसी तरह से लगातार चलाते रहना है। गैस का आंच हम थोड़ा कम कर देंगे और कम करके इसे लगातार चलाते रहेंगे। अगर आप छोड़ देंगे तो ये गाजर के हलवे जो हैं वो चिपक जाएंगे।
देखिए इसी तरह से हम बराबर चलाते रहेंगे जब तक ये अच्छे से भुन ना जाए या अच्छे से ये सूख ना जाए। देखिए गैस का आंच हम एकदम कम कर दिए हैं और कम करके अब हम चला रहे हैं। और जब ये दूध सूख जाए तो अब हम इसमें डाल देते हैं एक सीक्रेट चीज़, जैसे कि हम इसमें घी डाल देंगे। जब इस तरह से सूख जाएगा ना पूरे अच्छे तरह से, तब हम इसमें 1 चम्मच घी डाल देंगे। ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप घी डाल देंगे ऊपर से तो आपके गाजर के हलवे अच्छे से सौंधे सौंधे लगेंगे और ये कढ़ाई में भी नहीं चिपकेंगे। तो ये पूरे गाजर के हलवे 1 केजी गाजर को बनाने में, गाजर का हलवा बनाने में हमें 100 ग्राम के करीब घी लगे हैं। और इसे जब घी डाल दें तो इस तरह से ऐसे चला लें, मिला लें अच्छे से। जब ये अच्छे से मिल जाए तो हम इलायची पाउडर डाल देते हैं। जो 3 से 4 इलायची लिए थे उसे अच्छे से पीस लिए हैं। आप चाहें तो इलायची मार्केट का पिसा हुआ भी यूज कर सकते हैं। और डालकर इसे अच्छे से मिला लेते हैं, चला लेते हैं। जब ये अच्छे से मिल जाए, चल जाए तो हम गैस को बंद कर देते हैं। देखिए ये मेरे गाजर के हलवे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें।